आरती पाँच छह साल की थी। वह अपने गांव में बच्चों के साथ खेल रही थी। वहां एक मदारी बंदर का खेल दिखाने आया। सब बच्चे मदारी को पैसे देकर अपने घर चले गए, लेकिन आरती उस मदारी के पीछे बहुत दूर चली गई।
अरे लड़की, तू इतनी दूर मेरे पीछे कैसे आ गई? मैंने तो तुझे उस गांव में देखा था, तेरे घर वाले तुझे ढूंढ रहे होंगे।
आरती बोली,
मुझे नहीं जाना घर, मुझे बंदर का खेल देखना है।
मदारी ने कई जगह खेल दिखाए और आरती से कहा।
अच्छा चल, अब मैं तुझे घर छोड़ देता हूं तेरे।
आरती रोने लगी।
<laughs> मुझे और खेल देखना है।
मदारी उसे साथ लेकर घूमता रहा और खेल दिखाता रहा। मदारी के साथ छोटी सी बच्ची देखकर लोगों ने उसे खूब सारे पैसे और खाना दिया। मदारी को लालच आ गया। उसने सोचा,
हाँ, क्यों ना मैं इस लड़की को अपने साथ रख लूं, अच्छी कमाई होगी। इसे लेकर अपने गांव चला जाता हूं, फिर कभी इधर नहीं आऊंगा।
मदारी उसे अपने गांव में ले जाकर रहने लगा। आरती ने मदारी से पूछा।
अंकल, अब हम घर कब चलेंगे?
<laughs> घर जाओगी तो बेटा फिर मैं तुम्हें बंदर का खेल कैसे दिखाऊंगा? और तुम मुझे बाबा कहा करो। चलो मैं तुम्हारे घर लेकर चलता हूं तुम्हें।
नहीं बाबा, मुझे इनका खेल देखना है।
आरती अपना घर भूलने लगी थी। वह अठारह की हो गई। उसे ये याद नहीं था कि वह किसी और की बेटी है। वह तो मदारी को ही अपना पिता समझती थी। आरती मदारी के साथ खेल तमाशे दिखाती और उससे जो आमदनी होती उससे खर्चा चलता। मदारी बूढ़ा हो चला था और बीमार भी रहने लगा था। उसने सोचा,
मरने से पहले इसकी शादी कर दूं, मुझे कुछ हो गया तो यह अकेली रह जाएगी। और उसे सच भी बता देता हूं कि वो बीरपुर गांव की बेटी है। वो वहां जाएगी तो उसके मां-बाप उसे पहचान लेंगे।
लेकिन कहीं आरती मदारी को छोड़कर न चली जाए, ये सोचकर वह चुप रहा। आरती की शादी मदारी ने अठारह साल की उम्र में ही किशोर के साथ कर दी। किशोर रिक्शा चलाता था। कुछ दिनों बाद आरती ने किशोर से कहा।
सुनो, घर में दाल और आटा खत्म हो गए हैं।
किशोर शराब पीकर बोला,
ए, मेरे घर में पैसों का पेड़ नहीं है। जा, अपने माँ बाप से लेकर आ।
तो आरती ने उससे पूछा।
लेकिन आपकी कमाई कहाँ चली जाती है?
मैं जुए में सब हार गया और तेरी इतनी औकात, तू मुझसे सवाल करेगी?
किशोर इसी तरह उसे रोज मारता पीटता। एक दिन आरती रोती हुई मदारी के पास पहुंची और बोली।
बाबा, मुझे नहीं रहना किशोर के साथ, वह मुझे मारता है, घर में राशन भी नहीं लाता, सब जुए और शराब में उड़ा देता है।
बेटी, अब तो तुझे जिंदगी उसी के साथ गुजारनी है।
मदारी ने समझा बुझाकर आरती को किशोर के पास भेज दिया। इसी तरह दो साल गुजर गए। आरती ने जुड़वा बेटियों को जन्म दिया। अब तो किशोर का अत्याचार और ज्यादा बढ़ने लगा। आरती उससे कहती, किशोर कुछ तो रहम करो, अब तुम्हारी दो दो बेटियां हैं।
अरे जन्म भी दिया तो दो बेटियों को, इन्हें ले जा यहीं से, नहीं तो मैं इनका गला दबा दूंगा।
किशोर बच्चियों की तरफ दौड़ा, लेकिन आरती ने किशोर को धक्का दे दिया और बच्चियों को लेकर मदारी के घर आ गई। बाबा, यह मेरी बच्चियों को मार डालेगा, मैं क्या करूं, कहाँ जाऊं?
सुन आरती, मैं तेरा और तेरी दो बेटियों का खर्च नहीं उठा पाऊंगा। मैं आज तुझे एक राज बताता हूं, सुनकर मुझे माफ कर देना। तू मेरी बेटी नहीं है, तू तो बीरपुर गांव से बंदरों को देखती हुई मेरे पीछे बहुत दूर तक आ गई थी। छोटी बच्ची साथ देखकर लोग मुझे ज्यादा पैसे देने लगे, जिससे मेरे मन में लालच आ गया और मैंने तुझे बेटी बनाकर अपने पास रख लिया। जा, तू अपने गांव चली जा बेटी। मैं तेरे माँ बाप को नहीं जानता, पर क्या पता वो लोग तुझे देखकर पहचान लें।
आरती बहुत दुखी हुई। उसने सोचा, मुझ गरीब का इस दुनिया में कोई नहीं है, कहाँ ढूंढूं माँ बाप को, इतने सालों बाद मुझे कौन पहचानेगा, इससे अच्छा तो मैं अपना जीवन खत्म कर लूं। वह लड़कियों को साथ लेकर नदी में डूबने ही वाली थी कि एक औरत ने उसे पीछे खींच लिया। आरती बोली, मर जाने दो मुझे, मेरा इस दुनिया में कोई नहीं है, मैं जीना नहीं चाहती। <laughs> औरत ने उससे प्यार से कहा, बेटी, मेरा नाम निर्मला है। ये जीवन मेहंदी की तरह होता है, जितना पिसता है उतना रंग गहरा होता है, और जिसका कोई नहीं होता उसका तो भगवान होता है। तुम मेरे साथ चलो, मेरा भी कोई नहीं है, मैं अकेली रहती हूँ। आरती उसके पीछे चल दी। ये गांव तो ऐसे लगता है जैसे मैंने देखा हो। बेटी, ये बीरपुर है। क्या कभी पहले आई हो यहाँ? बाबा ने बताया यही मेरा गांव है। बचपन से मैं यहीं से मदारी के पीछे पीछे चली गई थी जब मैं केवल पाँच छह साल की थी। क्या तुम वही लड़की हो?
हाँ, मैं वही हूँ। क्या आप मेरे माँ बाप को जानती हो? निर्मला ने उसे गले से लगाकर कहा, हाँ, तुम मेरी ही बेटी हो वाणी। आरती का बचपन का नाम वाणी था। आरती को माँ तो मिल गई, लेकिन उसके पिताजी गुजर चुके थे। घर में कोई कमाने वाला नहीं था। अब आरती, उसकी दो बेटियाँ और निर्मला, चार लोगों का खर्चा कैसे चले? निर्मला के आँगन में मेहंदी के पेड़ थे। एक दिन आरती पत्ते को हाथ में लेकर मसलते हुए सोचने लगी, ऐसा क्या करूँ कि अपना खर्चा निकाल सकूँ? माँ अकेली थी तो गुजारा हो जाता होगा, लेकिन अब तीन हम भी हैं। बच्चों को छोड़कर कहाँ काम ढूँढने जाऊँ? तभी उसने देखा कि मेहंदी मसलने से उसके हाथ लाल हो गए। वहाँ से गुजरती हुई एक लड़की ने उसके हाथ में मेहंदी के पत्ते देखकर पूछा,
क्या आप मुझे मेहंदी दे सकती हो?
आरती ने उसे थोड़े पत्ते तोड़कर दे दिए। लड़की ने उससे पूछा,
कितने पैसे हुए?
तो आरती ने कहा, आ, अपनी मर्जी से दे दो। लड़की उसे दस रुपए देकर चली गई। आरती बहुत खुश हुई। उसे एक नया काम करने का तरीका जो मिल गया। उसने मेहंदी के और पेड़ लगाए और उनको सुखाकर बारीक पीसकर पैकेट बना लिए। अब वह मेहंदी बाहर बेचने चली गई।
मेहंदी ले लो मेहंदी, बहुत ही शुभ और रचनी मेहंदी।
आरती एक औरत से बोली,
दीदी मेहंदी ले लो ना, मेरी चार महीने की दो बच्चियाँ हैं, बहुत गरीब हूँ, कम पैसों में दे दूँगी।
लेकिन जो भी उसकी मेहंदी खरीदती वही उसकी तारीफ करती और बार बार उसी को बुलाकर मेहंदी खरीदती। एक औरत बोली,
अरे वाह, बहुत ही रचनी मेहंदी है तुम्हारी, तो हमें कल बीस पैकेट दे जाना, अपने गाँव भेजनी है। इतना रंग देने वाली मेहंदी पहले कभी नहीं देखी।
अभी तो आरती केवल गलियों में मेहंदी बेचती थी, लेकिन अब दुकान वाले भी उससे मेहंदी खरीदने लगे। आरती की मेहंदी कम पड़ने लगी।
माँ, मेहंदी खत्म होने लगी है और मेहंदी की मांग बढ़ती ही जा रही है।
बेटी, तू चिंता क्यों करती है? गाँव में हमारे खेत बंजर पड़े हैं। जब से तेरे पिताजी गुजरे हैं तब से कोई देखने वाला ही नहीं रहा। अब की बरसात में अपने खेत में मेहंदी की कलम लगा दे, देखना तेरा काम बहुत अच्छा चलेगा। फिर क्या था, आरती ने बरसात में मेहंदी की कलम लगा दी। कुछ दिनों बाद पूरे खेत में मेहंदी के पेड़ लहलहा उठे। आरती बोली,
बाबा, मुझे मेरी माँ मिल गई है, आप मेरे साथ चलो।
बेटी, मुझे माफ कर दे, मैंने तेरा जीवन बर्बाद कर दिया। फिर मुझे अपने साथ क्यों ले जाना चाहती है?
बाबा, कुछ भी हो, मुझे पाला तो आपने ही है ना। मेरे साथ चलो, वहां बैठे बैठे मेरी मेहंदी की खेतों की देखभाल कर लेना।
अब आरती बड़े पैमाने पर मेहंदी का कारोबार करने लगी थी।
माँ, अब हमें मेहंदी तोड़ने और पैक करने के लिए लड़की लड़के रखने पड़ेंगे और पीसने के लिए बड़ी मशीन लगानी पड़ेगी।
बेटी, तेरी मेहनत रंग ले आई। अब तो तू एक मेहंदी की फैक्ट्री बनाने वाली है। मुझे तुझ पर बहुत गर्व है।
बेटी, मुझे माफ कर दे, मैंने लालच में आकर तेरे जीवन के साथ खिलवाड़ किया।
बाबा, जो हुआ वो नहीं बदला जा सकता, लेकिन आज मैं जो कुछ भी हूँ वो आपकी वजह से ही हूँ। अब आपकी बेटी कोई गरीब मेहंदी वाली नहीं है। मेरी सफलता में आपका सबसे बड़ा योगदान है।
ये कहकर आरती अपने बाबा और माँ के गले लग गई।